हेलो गाइस, आप देख रहे हैं financial goals the retailers point. दोस्तों आज से हम यहाँ पर एक Option selling एक बहुत ही मज़ेदार और वेरी इन्फॉर्मेटिव बुक यहाँ पर आज से बुक समराइजेशन हम स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका नाम है definitive guide to advance option trading. दोस्तों इसके ऑथर हैं रोहित कटवाल। दोस्तों आ, इस बुक में आपको पता चलेगा कि आप Option selling करके, Option selling को हेज करके कैसे आप मंथली इनकम यहाँ पर कमा सकते हैं। तो बहुत प्यारी बुक है, इसको हम आज से यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं और बिना किसी समय को ज़ाया करते हम आज से अपना पहला चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, Chapter-1। तो दोस्तों इससे पहले मैं डिस्क्लेमर दे दूं इस बुक समरी का कि यहाँ पर थोड़ा सा आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए ऑप्शन ट्रेडिंग की, तब यहाँ पर इस बुक पर आप यहाँ पर आएँ और एक भी चैप्टर यहाँ पर आप मिस नहीं करना। हम शुरू से इस बुक को आखिर तक जल्दी से जल्दी खत्म करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों इस बुक का कंटेंट यहाँ पर देख लेते हैं। इसमें लिखा हुआ है not a book for basic of option. अब बेसिक ऑप्शन मतलब ये कि आपको कॉल पुट क्या होता है ये पता होना चाहिए, बस इतना ही काफ़ी है, बाकी आप सब समझ जाएंगे। उसके बाद why option selling, forming a broader view of the market, direction analysis, position sizing, option strategies and management, a final word of hedging, tool used, यहाँ पर ये सब यहाँ पर हम इस बुक में पढ़ने वाले हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप इसमें इन शॉर्ट आप ये समझिए आपको मंथली इनकम कैसे जनरेट करना है Option selling करके विद हेज्ड, ये हम यहाँ पर सीखने वाले हैं यहाँ पर इस बुक में। तो चलो चलते हैं हम। तो यहाँ पर इन्होंने कुछ बेसिक चीज़ें बताई हैं, बट हम यहाँ पर हाँ सीधा मेन मुद्दे पर चलते हैं। Not a book for basic of option. तो इन्होंने यही बताया कि आपको कॉल और पुट का बेसिक नॉलेज यहाँ पर होना चाहिए अगर आप यहाँ पर बुक या इसको अगर आप इस बुक को पढ़ रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हम आगे चलते हैं। हाँ, तो बेसिक ऑप्शन यहाँ पर, तो दोस्तों यहाँ पर बताते हैं कि जब भी आप कोई ट्रेड लेते हो तो आपको ट्रेडिंग जर्नल यहाँ पर मैनेज करना चाहिए। दोस्तों ट्रेडिंग जर्नल से इनका कहने का मतलब है दोस्तों कि यहाँ पर आपको अपना कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, कहाँ पे टारगेट है, कितना स्टॉप लॉस, ये सब आपको किसी डायरी या एक्सेल में मेंटेन करना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो हम यहाँ पर आगे चलते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर इन्होंने एक एक्सेल बनाई हुई है। तो दोस्तों इस बुक में ये अपनी स्ट्रेटेजीज यहाँ पर शेयर करने वाले हैं और कैसे कैसे आपको बताएंगे कि जब इन्होंने ट्रेड डाली हेज पोजीशन में और यहाँ पर जब वो केस वर्स्ट से वर्स्ट चला गया इनके अगेंस्ट, तो ये कैसे अपनी पोजीशन को मैनेज करते हैं वो यहाँ सब हम सीखने वाले हैं इस बुक में। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ पहले। तो दोस्तों कुछ यहाँ पर एब्रीविएशन है शॉर्ट फॉर्म में, वो यहाँ पर एक बार देख लीजिए ताकि आपको आगे दिक्कत ना हो, ठीक है। तो दोस्तों मैंने जब यहाँ पर राउंड किया वो आप देख लेना। सबसे पहले दोस्तों सिंबल का मतलब यहाँ पर बताया जाएगा बैंक निफ्टी, निफ्टी एक्सपायरी में बताया जाएगा आपको कि कौन सी एक्सपायरी है। उसके बाद कॉल है या पुट है, इसका मतलब स्ट्राइक प्राइस, बी एस मतलब बाई या सेल, क्वांटिटी कितनी क्वांटिटी है, लॉट्स कितनी क्वांटिटी, एंटर कौन सी डेट को एंटर होता है बंदा, एक्सिट कौन सी डेट को होता है, बाई किया है, सेल किया है, आईएमपी ब्रोकरेज। दोस्तों ये ब्रोकरेज भी यहाँ पर अपनी ट्रेडिंग जर्नल में मेंटेन करते हैं, तो आप भी यहाँ पर कर सकते हैं। फिर IMP P and L, profit and loss, फिर क्रेडिट या डेबिट, मतलब क्रेडिट है या डेबिट है, मतलब अगर आप जैसे चीज़ों को बाई करते हैं तो क्या होता है दोस्तों, डेबिट होता है, वो आपके अकाउंट से चले जाते हैं, और जब किसी चीज़ को सेल करते हैं तो क्रेडिट होता है। तो वो किस आ, कितना क्रेडिट और कितना डेबिट वो मेंटेन करते हैं। फिर target, stop loss, L T P, margin, R O I, return on investment, profit and loss, ये कुछ यहाँ पर एब्रीविएशन इन्होंने यहाँ पर लिखी हुई है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर ये इमेज इन्होंने यहाँ पर दिखाई हुई है और यहाँ पर जैसे आप दिखाऊँ मैं आपको आ, ये सिंबल सारे आपको यहाँ पर इन्होंने एक्सप्लेन किए हुए हैं कि सिंबल का मतलब क्या, एक्सपायरी का मतलब क्या है और बाई सेल है, वो सब मैं आपको बता चुका हूँ। इस चीज़ में हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर हम धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर चलो थोड़ा सा, हाँ, फिर उन्होंने एक बेसिक चीज़ और यूज़ किया, वो भी मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। आ, मैं थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ तो इसको ये मैं समझना मैं कुछ मिस कर रहा हूँ, क्योंकि ये चीज़ें आप सबको पता है, इसलिए मैं थोड़ा इस बुक को आ, जो मेन थ्योरी है वो उस पर मैं आपको लाना चाहता हूँ जल्दी से जल्दी। तो दोस्तों कॉल बाई मतलब बुलिश, कॉल सेल मतलब बियरिश, पुट बाई मतलब बियरिश और पुट सेल मतलब बुलिश, ये सब आपको यहाँ पर पता होगा दोस्तों, ठीक है। तो ये मैं ये, ये नहीं बताऊंगा कि भाई कॉल जब अगर आप कॉल बाई करेंगे करते हैं तब आपको कितना कैसे प्रॉफिट होगा, आप पुट बाई करते हैं तो कैसे प्रॉफिट होगा। अगर आप ये बुक पढ़ रहे हैं तो आपको ये चीज़ें पता होंगी दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर इन्होंने फिर जल्दी जल्दी ओपन इंटरेस्ट को यहाँ पर एक्सप्लेन किया था कि ओ, क्योंकि दोस्तों जब आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हो तो ओपन इंटरेस्ट को एनालिसिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो दोस्तों ये बोलते हैं कि ओपन इंटरेस्ट होता क्या, वो आप समझ लीजिए। दोस्तों ये बोलते हैं कि मान लो क्या होता है, कोई बंदा है Ravi, if Ravi buy call option, ठीक है, वो बोलते हैं कि मान लो कोई रवि ने एक कॉल ऑप्शन बाई की है नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की स्ट्राइक प्राइस की, एटी रुपीज़ की कॉल बाई की और शाम ने उसी कॉल को सेल किया। तो ये हो गया दोस्तों, आ, एक बंदे ने बाई की और एक बंदे ने सेल की, तो ये आ, जो ओपन इंटरेस्ट बन के आएगा दोस्तों वो बन के आएगा एक, ठीक है, वो बन के आएगा एक। ऐसा नहीं है कि एक ने बाई किया और एक ने सेल किया तो दो हो जाएगा, नहीं, ओपन इंटरेस्ट बनेगा एक, ठीक है। तो ये एक छोटा सा इन्होंने चीज़ समझाया ओपन इंटरेस्ट के बारे में। एक लॉन्ग जाता है एक शॉर्ट जाता है तो ओपन इंटरेस्ट बनता है हमारा एक दोस्तों, ठीक है। तो ओपन इंटरेस्ट को भी हम ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ छः सात पॉइंट थे यहाँ पर जो इन्होंने क्लियर किए। उसके बाद अगर आप ये क्लियर हो गए होंगे, कॉल बाई मतलब बुलिश, कॉल सेल मतलब बियरिश, पुट बाई मतलब बियरिश, पुट सेल मतलब बुलिश। उसके बाद if price of underlying increase, price of call option increase, if price ये ठीक है, तो ये आपको पता इफ प्राइस ऑफ ये तो सब आपको पता ही है पुट ऑप्शन इन्होंने। तो ये बोल रहे हैं कि अगर यार आपने छः सात पॉइंट यहाँ पर देख लिए तो आप रेडी हैं इस बुक को पढ़ने के लिए, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम चलते हैं chapter two why option selling. अब ये हमारी यहाँ से मेन बुक स्टार्ट हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पर ये बोलते हैं कि भाई Option selling ही क्यों करनी है दोस्तों, तो ये बता दें कि जब से सेबी का नया मार्जिन फ्रेमवर्क आया यहाँ पे, तो उसमें क्या है बहुत ज़्यादा ईजी हो गया। क्या ईजी हो गया है आपको Option selling करना, क्या हो गया बहुत ज़्यादा ईजी हो गया। वो इसलिए हो गया क्योंकि आपको <coughs> सॉरी जो आपको मार्जिन है वो बहुत कम लग रहा है दोस्तों। अगर आप निफ्टी का एक लॉट सेल करेंगे तो आपको यहाँ पर तीस हज़ार से और पचपन हज़ार, अगर आप निफ्टी की किसी कॉल को सेल करेंगे विद हेज तो आपको पचास हज़ार तक में एक लॉट में काम कर सकते हैं। तो जो निफ्टी का जो नया फ्रेमवर्क आया, सॉरी सेबी ने जो नया फ्रेमवर्क यहाँ पर निकाला है रिगार्डिंग मार्जिन वो बेहतर हो चुका है। तो आप जो बिल्कुल आप सही जगह हैं और सही बुक को यहाँ पर पढ़ रहे हैं, क्योंकि अभी मार्जिन बहुत कम लग रहा है। तो ये अभी यहाँ पर इस चैप्टर में हमको बताने वाले हैं कि Option selling ही हमको क्यों करनी चाहिए दोस्तों, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जैसे बैंक निफ्टी में आप ट्रेड करेंगे तो आपको यहाँ पर पैंतालीस, तीस से पैंतालीस हज़ार में काम हो जाएगा अगर आप हेज करेंगे पोजीशन को। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ यहाँ पर बता रहे हैं कि probability of winning in option selling is higher. अब दोस्तों ये Option selling क्यों करनी है उसके फ़ायदे कुछ बता रहे हैं, आप ध्यान से थोड़ा देखना। तो, तो फिर यहाँ पर तो दोस्तों ये बता दें कि निफ्टी कुछ एक एग्जांपल दे रहे हैं, मान लेते हैं कि निफ्टी हमारा यहाँ पर ट्रेड कर रहा है नौ हज़ार पे, ठीक है। तो यहाँ पर अब निफ्टी अगर नाइन थाउजेंड पे ट्रेड कर रहा है तो क्या करता है कोई बंदा यहाँ पर ना नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड की कॉल को क्या कर देता है, सेल कर देता है। अगर उसको सेल करना है तो उसको मार्जिन कितना लगेगा, एक लाख पैंतीस हज़ार का, ठीक है। अगर वो यहाँ पर नेक्ड करता है तो उसको केवल कितना, और उसका प्राइस चल रहा है दोस्तों ट्वेंटी फाइव। तो दोस्तों यहाँ पर अगर उसका लॉट साइज है सेवेंटी फाइव, तो दोस्तों अगर कोई बंदा नाइन नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड की कॉल को सेल करता है with the price of twenty five, ठीक है, ट्वेंटी फाइव के प्राइस पर आ, सेल करता है तो उसको मार्जिन जो लगने वाला वो लगेगा एक लाख पैंतीस हज़ार सिंपल, ठीक है। और उसको यहाँ पर कितने का प्रीमियम मिलेगा दोस्तों, वो मिलेगा केवल अठारह सौ पचहत्तर का। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर आप यहाँ पर एक कॉल को सेल करेंगे तो अठारह सौ पचहत्तर का केवल आपको प्रीमियम मिलने वाला है, जो कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट होगा वन पॉइंट थ्री एट परसेंट का, ठीक है। तो दोस्तों ये बता रहे हैं कि अब इन्होंने पहले बताया कि अगर आपको ऑप्शन सेल करना है तो आपको इतना इतना इन्होंने एग्जाम्पल दे दिया कि अगर आपको कॉल सेल करनी है तो फिर ये बोलते हैं कि अगर वहीं बायर अगर आप बाइंग करते हो तो इसको, तो यहाँ पर आपको केवल अठारह सौ पचहत्तर का पर रिस्क है। अगर आप कॉल सेल करते हो तो सिंपल बात है, आपका अनलिमिटेड रिस्क होता है, बट अगर आप बाई करेंगे तो आपका मैक्सिमम रिस्क कितना होगा, केवल अठारह सौ पचहत्तर का। तो दोस्तों यहाँ पर और ये बता रहे हैं कि उसका जो प्रॉफिट है वो भी अनलिमिटेड होगा, बट यहाँ पर कुछ मिथ हैं वो वो आपको यहाँ पर पहले सीखने पड़ेंगे, ठीक है। बाइंग की तरफ बहुत ज़्यादा लोग अट्रैक्ट हो जाते हैं, तो कुछ मिथ हैं वो यहाँ पर आप पहले सीख लीजिए तब आगे बढ़िए। तो यहाँ पर जो बोलते हैं कि सबसे पहली बात जो मिथ आपको बताया जाता है कि भाई क्या होता है कि Option selling में क्या होता है, बहुत ज़्यादा क्या अनलिमिटेड रिस्क इन्वॉल्व होता है, ठीक है। तो ये ऐसा आपको बार बार बताया जाता है, बट ये ऐसा ट्रू नहीं है। अगर आप सब कुछ ठीक से करेंगे तो अनलिमिटेड रिस्क कहीं नहीं होता दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ मिथ आपको बताए जाते हैं, वो पहले हम देख लेते हैं क्या क्या मिथ हैं। तो पहला मिथ है दोस्तों कि Option selling बहुत ज़्यादा कॉस्टली होती है, बट अब नहीं है, अगर आप उसको हेज करेंगे तो कॉस्टली नहीं होती। पहला मिथ गायब। Option selling has less return, ठीक है, हाँ मानते हैं Option selling लेस रिटर्न वाली है, बट आपकी विनिंग के जो चांस है वो ज़्यादा है। तो सिंपल ये भी मिथ हम कैंसिल कर देते हैं। Option buyers enjoy less risk, ठीक है, मानते हैं कि हम ऑप्शन बायर को लेस रिस्क होता है, बट आप ये देखिए, बट फिर आप लॉटरी ही यहाँ पर जाके खरीद सकते हैं, ठीक है। तो जिसका रिस्क कम है बट आपका विनिंग प्रोबेबिलिटी भी बहुत कम है दोस्तों। Option buyer potential for profit is unlimited, हाँ मानते हैं, बट वो सौ में से एक या दो मूव होते हैं जिसमें ऑप्शन बायर यहाँ पर पैसा कमाता है, बट फुल प्रॉफिट तो वो भी नहीं ले पाता। अगर सौ का पाँच सौ, कोई सौ की कॉल पाँच सौ की हो जाएगी तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि कोई रिटेल ट्रेडर ऐसा नहीं होगा कि सौ पे एंट्री करेगा और पाँच सौ पे निकलेगा, वो पचास पॉइंट साठ पॉइंट लेके निकल जाएगा। बट जो रोज़ रोज़ लॉस करेगा वो उसको नहीं देखेगा। Option buying can successfully done with less capital. हाँ बोलते हैं कि ऑप्शन बाइंग को आप लेस कैपिटल के साथ कर सकते हैं, ये भी एक मिथ है, बट ठीक है। अब यहाँ पर आपको अलग तरीके से सोचने की ज़रूरत है, वो कैसे, वो भी हमारे ऑथर साहब हमको बताने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों वो बोलते हैं कि, कि यहाँ पर एक है जो सेलर है जो डिप्लॉय करता है कैपिटल, बहुत ज़्यादा कैपिटल डिप्लॉय करता है, ठीक है। तो बट ये बोलते हैं कि अगर जैसे हमने भी पीछे एग्जांपल दिया कि 9300 की कॉल को सेल करेगा तो वो केवल 1.38% यहाँ पर कमा रहा है, ठीक है, ठीक है। बट यहाँ पर आ, आ, दोस्तों आपको पता है कि Option selling कौन करता है, सबको पता है कि ऑपरेटर करते हैं, जिनके पास क्या है बड़ा यहाँ पर इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होती है। Option selling क्या है, कॉस्टली है, but probability of winning is so high, ठीक है, बहुत ज़्यादा हाई होती है यहाँ पर प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग। उसके बाद option selling has consistent return if done properly. अगर आप ठीक से करेंगे और आप सही जगह हैं, सही बुक पढ़ रहे हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रॉफिट कंसिस्टेंट आप यहाँ पर पैसा कमा सकते हैं। Risk in option buying is limited to the option premium paid. जितना आप प्रीमियम पेड करेंगे उतना ही रिस्क होता है, but if premium is lost there is a loss of hundred percent of traded capital. अब ये समझिए, मान लो आपके पास एक लाख रुपए और आपने आ, एक लाख रुपए का कोई ऑप्शन बाइंग यहाँ पर कर ली, तो चांसेस ज़्यादा है कि आपका सारा कैपिटल चला जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ये कुछ इन्होंने मिथ यहाँ पर बताए थे, एक और एक दो मिथ और हैं वो भी हम देखते हैं। Option buying is the only profitable when underlying moves too fast. देखो दोस्तों, जब बहुत ज़्यादा तगड़ा मूवमेंट आएगा, जैसे बजट वाले दिन या बहुत तेज मूवमेंट आएगा, तब यहाँ पर प्रोबेबिलिटी बनती है ऑप्शन बाइंग में पैसा कमाने की, ठीक है ना। पर अगर side most of time market sideways रहता है तो यहाँ पर आप दिक्कत में आ सकते हैं। Less capital does not equate high return, capital can be lost easily. छोटे कैपिटल के साथ आप हाई रिटर्न नहीं जनरेट कर सकते, वो कैपिटल बहुत ज़्यादा चला जाएगा। और एक और यहाँ पर मिथ है कि देखो, आप हमेशा ये देखना कि option buyer speculate where the market can go. Option buyer आप हमेशा ये सोचता है कि मार्केट कहाँ जा सकता है, और एक ऑप्शन सेलर हमेशा ये सोचता है कि मार्केट कहाँ नहीं जा सकता। समझ रहे हो बात को? जब भी आप कोई चीज़ सेल करते हो तो आप ये बोलोगे भाई मार्केट इससे ऊपर नहीं जाएगा, और पुट सेल करोगे तो मार्केट इससे नीचे नहीं जाएगा, और जहां आप ऑप्शन बाई करते हो तो आप बोलोगे मार्केट वहीं जाएगा। तो ठीक है, तो दोस्तों इसको आप एक बार और पढ़ सकते हैं, रीड इट अगेन. यहाँ पर चीज़ों को आपको अच्छे से समझाया गया, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपके सामने एक निफ्टी का चार्ट यहाँ पर दिखाया जाएगा, हावरली चार्ट, ठीक है, जिसमें प्राइस चल रहा है 8954। मैं पहले आपको चार्ट दिखा देता हूँ, ठीक है। ये एक निफ्टी का चार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे आ, अभी यहाँ पे चल रहा है इसका कुछ प्राइस, प्राइस चल रहा है 8954, ठीक है, प्राइस चल रहा है 8954। तो इसका एग्जांपल देख हमको कुछ यहाँ पर ऑथर समझाने वाले हैं, ठीक है। तो मैं आपको आवरली चार्ट यहाँ पर हाँ दिखाया गया निफ्टी का। चलो हम थोड़ा पीछे चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो रहा है, Option selling क्यों आ, करनी चाहिए वो एलोबरेट कर रहे हैं हमारे ऑथर साहब। दोस्तों अब मान लीजिए कि हमारा जो आ, आ, जो हमारा करंट प्राइस है वो चल रहा है 8954, ठीक है। तो यहाँ पर weekly option of strike price, अब ये बोलते हैं कि जो वीकली ऑप्शन है आ, आ, उसका 9400 का, ठीक है, वो चला है ट्वेंटी टू रुपीज़ पे, ठीक है। Weekly option of strike price of nine thousand four hundred की कॉल चल रही है बाईस रुपये पे। अगर आप उसको सेल करते हैं, मान लेते हैं, आ, अगर आप उसको क्या करते हैं दोस्तों, सेल करते हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पर कितना प्रीमियम मिलेगा, सोलह सौ पचास रुपये का। अगर seventy five into twenty two करेंगे और आप कैपिटल डिप्लॉय आएगा one lakh thirty five thousand, ठीक है। तो बायर अब यहाँ पर सेल किया आपने तो आपको कितना मिला, एक लाख, सॉरी सोलह सौ पचास रुपये मिले। और वहीं आप बायर, अगर बायर उस ट्रेड को लेता है तो वो सोलह सौ पचास रुपये यहाँ पर उसको प्रीमियम पेड करना पड़ेगा और उसका मैक्सिमम रिस्क भी इतना ही होने का, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, अब देखें कि क्या कॉल सेलर और कॉल बायर कैसे उसको प्रॉफिट कमाएगा, कैसे लॉस कमाएगा, पहले आप ये देख लीजिए, ठीक, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि until weekly expiry over price can move in three direction. देखो तीन मार्केट के तीन डायरेक्शन होते हैं, एक ऊपर जा सकता है, नीचे जा सकता है या साइड पे हो सकता है। चौथा तो कोई मूवमेंट होता ना दोस्तों। नाउ लेट लेट अज्यूम के अब ऑन एक्सपायरी डे पर uh, के अगर मार्केट यहाँ पर नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड होता है तो क्या uh, क्या मतलब क्या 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 सिनारियो यहाँ पर बनने वाले हैं। तो दोस्तों पहला देख लेंगे कि मान लो तो प्राइस ड्रिफ्ट लोअर सेलर के अंदर, मतलब प्राइस नीचे आ जाता है तो सीधा सीधा सेलर का पैसा बन जाएगा क्योंकि उसने कॉल सेल की हुई है, ठीक है। अगर मान लीजिए प्राइस साइडवेज हो जाएगा तब भी कॉल सेलर का पैसा बन जाएगा क्योंकि प्रीमियम डीके उसे मिल जाएगा। अब यहाँ पर मान लो प्राइस क्लोज होता है नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड, तिरानवे सौ रुपये पे यहाँ पर प्राइस क्लोज होता है एक्सपायर्ड पे, तब भी उसका पैसा बन जाएगा क्योंकि उसने चौरानवे सौ की कॉल सेल की है। मान लो प्राइस क्लोज होता है नाइन थ्री टू फाइव, ठीक है। अब यहाँ पर नाइन थ्री टू फाइव क्या है दोस्तों, आप यकीन करना, जब नाइन थ्री टू फाइव यहाँ पर इसका प्राइस क्लोज अबव नाइन थ्री टू, तो buyer make profit equal to price make move above nine three two five, ठीक है। तो यहाँ पर आई थिंक मुझे ऐसा लगता है कि ऑथर ने यहाँ पर थोड़ा गड़बड़ कर दिया और प्रिंटिंग में शायद चौरानवे सौ जगह इनको तिरानवे सौ लिखना चाहिए, तो बट हम, हम यहीं इसीलिए बैठे हैं दोस्तों, कोई टेंशन नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर मान लेते क्या होता है कि तिरानवे सौ की कॉल उसने शॉर्ट की थी और जो हमारा मार्केट बंद होता है, मतलब बायर का प्रॉफिट बनाएगा जब वो ब्रेक इवन क्रॉस करेगा। ब्रेक इवन क्या है दोस्तों, नाइन थ्री टू फाइव। अगर दोस्तों ब्रेक इवन नाइन थ्री टू फाइव है, इसके ऊपर मार्केट जाएगा तब बायर को प्रॉफिट होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितना यहाँ पर दिक्कत है, कितना यहाँ पर प्रॉब्लम है ऑप्शन बायर को पैसा बनाने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको बताया। अब दोस्तों यहाँ पर अब देखो चार में से तीन केस ऐसे हैं जहाँ पर सेलर जीत रहा है, ठीक है। यहाँ चार में से तीन केस हैं कि मार्केट में क्या हो रहा है, सेलर आ, जीत रहा है, मतलब 350 पॉइंट मूव भी कर रहा है, तब भी यहाँ पर अगर दो दिन में 350 पॉइंट मूव कर जाता है मार्केट, तब, तब एक लॉस की का समीकरण बनेगा, वरना नहीं बनेगा दोस्तों। When the contract, when the एक मिनट, फिर बोलते हैं व्हेन जब जब कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट हुआ था, मतलब ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ था, सेलर का एक्सेप्शन था कि मार्केट नहीं जाएगा तिरानवे सौ के बाद, और बायर का एक्सेप्शन था कि मार्केट नाइन तिरानवे सौ के ऊपर जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये जो जाएगा नहीं जाएगा यही पूरा डिफरेंस पैदा करता है ऑप्शन बायर और सेलर के प्रोस्पेक्टिव में। फिर दोस्तों option seller bet the market, option वो ये सिंपल बात है कि ऑप्शन सेलर ने बैठ किया कि मार्केट तिरानवे सौ के ऊपर नहीं जाएगा, नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के ऊपर नहीं जाएगा। ऑप्शन बायर ये बैट कर रहा है कि मार्केट नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के ऊपर जाएगा। तो आप देख सकते हैं पूरे कितने तीन सौ पॉइंट्स का अंतर आ रहा है दोनों में। वो अगर तीन सौ पॉइंट मूव करके भी अगर वहां तक रह गया तब भी ऑप्शन सेलर पैसा बना जाएगा। अगर तीन सौ पॉइंट मूव करके भी, तीन सौ पॉइंट मूव भी करा तब भी अगर वो nine three zero zero nine three one zero के आसपास क्लोज है तब भी ऑप्शन बायर पैसा नहीं बना पाएगा। तो दोस्तों कितनी अनिश्चितताएं आप देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अभी हम नेगेटिव बात कर रहे हैं, आप ये समझिए, बट हम जैसे हम बुक में आगे चलेंगे तो इन पोजीशन को हेज कर लिया जाएगा, आप टेंशन मत लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर बोलते हैं कि इन्होंने एक चीज़ और बताई कि जो ये ऑप्शन होते हैं ये डाइंग एसेट होते हैं। अब डाइंग एसेट क्या होते हैं दोस्तों, आप ये सिंपल से डाइंग एसेट मतलब धीरे धीरे जिसकी वैल्यू कम होती है। अब दोस्तों आप ये समझिए, आप ये कोई शेयर तो है नहीं, जैसे मान लो आपने रिलायंस का शेयर खरीद लिया, अब भाई देखो रिलायंस का अगर आप शेयर खरीदेंगे तो दिन पे दिन उसकी वैल्यू बढ़नी ही है, कंपनी ग्रोथ करेगी तो उसकी वैल्यू बढ़ेगी। बट ऑप्शन में ऐसा नहीं है, अगर आप ऑप्शन बाइंग करते हैं तो क्या होगा, ऑप्शन बाइंग अगर करते करते हैं तो उसकी वैल्यू दिन पे दिन कम होती चली जाती है, उसको बोलते हैं डाइंग एसेट, ठीक है। और वो एक दिन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा अगर वो ओटीएम पे यहाँ पर क्लोज दे रहा है। तो why should you buy an instrument which is its nature is dying. तो दोस्तों ये ये सिंपल सिंपल उन्होंने बोला, वही फिर बोल रहे हैं कि जो अगर कंपनी का स्टॉक होता तो वो उसकी वैल्यू दिन पे दिन बढ़ती, बट यहाँ पर इसकी वैल्यू कम हो रही है। Seller has an edge by default. देखो ये मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर दूँगा, सेलर के पास यार डिफ़ॉल्ट है, एज है बाय डिफ़ॉल्ट, किसके साथ, थीटा टाइम डीके जो उसको मिलता है, ठीक है। टाइम डीके होता है पर डे के हिसाब से वो आप उसको मिलता है। Option selling with collateral margin to gain rental income. दोस्तों फिर उन्होंने एक और एग्जाम्पल बताया कि आप अगर आप यहाँ पर कोलेटरल मार्जिन से भी आप एक नया इनकम जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों कैसे कि मान लो यहाँ पर बहुत सारे ब्रोकर्स हैं जो कि कोलेटरल मार्जिन प्रोवाइड करते हैं, मैंने सेपरेट वीडियो यहाँ पर बनाया हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जैसे मान लो आपके पास अगर दस लाख का पोर्टफोलियो तो मोस्ट ऑफ ब्रोकर एटी परसेंट दे देते हैं, और दस लाख अगर आपके पास है तो आप आठ लाख तक का कोलेटरल मार्जिन उनसे ले सकते हैं, तो उस पर भी आप यहाँ पर कमा सकते हैं। अगर यहाँ पर आपकी होल्डिंग अच्छी खासी है तो उस पर भी आप यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पर बताया कुछ, आ, फिर इन्होंने बोलते हैं कि कुछ आ, कुछ ब्रोकर तो ऐसे हैं जो एफडी पर भी कोलेटरल देते हैं, तो बट ये तो आप ये, आ, तो बट शायद अभी यहाँ कुछ ऐसे पॉसिबल नहीं है इंडिया में, हाँ कुछ ब्रोकर ही होंगे पर मुझे नहीं लगता कोई एफडी पे देता होगा। फिर quantitative analysis is done for an option seller point of view.
दोस्तों यहाँ पर analysis of option data is always done from a option seller. दोस्तों जब भी अगर आप Option selling करोगे, Option selling करोगे विद हेजिंग बेनिफिट, तो दोस्तों आपको यहाँ पर कैसा व्यू रखना चाहिए। तो दोस्तों हमेशा आपको जो, अगर आप ऑप्शन सेलर हो तो आपका ऑप्शन सेलर के हिसाब से व्यू होना चाहिए मार्केट का। अब यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, Option selling कौन करता है, बड़े लोग करते हैं, ऑपरेटर करता है, तो उसके हिसाब से आपको यहाँ पर सोचना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अब देखो, जब Option selling के लिए इतना बड़ा मार्जिन लग रहा है तो सिंपल बात है ऑपरेटर उसको कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जब भी कोई भी आप एनालिसिस करेंगे तो सेलर जो यहाँ पर जो एनालिसिस करना होगा वो ऑपरेटर के हिसाब से आपको यहाँ पर करना पड़ेगा, वो हम यहाँ पर आगे सीख लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हेजिंग इन Option selling है दोस्तों, यहाँ पर हाई मार्जिन रिक्वायर्ड होता है Option selling के लिए, बट यहाँ पर आजकल क्या हो रहा है, अगर आप हेज करते हैं तो बहुत कम मार्जिन लगता है, वो मैं पीछे बता चुका हूँ। सेबी का नया जो मार्जिन, सेबी का जो नया मार्जिन फ्रेमवर्क आया उससे काफ़ी कम मार्जिन यहाँ पर लग रहा है, तो ये आप सब आपको पता है, ठीक है। तो option selling as a regular income generate, generation tool, दोस्तों कंफर्म है आप बिल्कुल रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट यहाँ पर कुछ आपको, आपको यहाँ पर चीज़ें कुछ यहाँ पर सीखनी होंगी, जैसे कि आपको ट्रेड क्या लेनी है, कितनी लेनी है, कितनी क्वांटिटी लेनी है, पोजीशन साइजिंग क्या है, अगर आपकी ट्रेड अगेंस्ट चलेगी तब आपको क्या करना है, कितना लॉस बुक करना है, ये सब हम यहाँ पर आगे इस चैप्टर में यहाँ पर सीखने वाले, इस बुक में पढ़ने वाले कि आपका मेंटल स्टॉप लॉस कितना होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आ, फिर इन्होंने बताया कि वाइल इंटरेक्टिंग विद मेंटर आया, तो इन्होंने बताया कि इन्होंने कि मैं जितने भी ट्रेडर से मिला हूँ तो बहुत से शुरुआत करते हैं Option selling से, पर वो जैसे जैसे उनका कैपिटल खत्म होता चला जाता है वो बाइंग की तरफ आ, होते चले जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ और बताइए कि forming a broad view of the market, दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट इन्होंने बात यहाँ पर बोली है, वो मैं आपको बता देता हूँ कि जब भी आप Option selling करेंगे तो आपका मार्केट पर जो व्यू होगा वो ब्रॉडर होना चाहिए। आप ब्रॉडर कैसा, ऐसा नहीं है कि आप पाँच मिनट का चार्ट लेके उस पर एनालिसिस कर दो कर दो कि भाई निफ्टी का ये है वो नहीं, आपका व्यू ब्रॉडर होना चाहिए, कम से कम आवरली या वन डे के हिसाब से आपका व्यू होना चाहिए, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब यहाँ पर कहते हैं कि for every trade that you take require money, दोस्तों जो भी ट्रेड ले तो आप उसको पैसा चाहिए, आपकी मनी होती है, ठीक है। तो फिर ये बोलते हैं जब आप उसको डिप्लॉय करते हैं तो ये एक सोल्जर की तरह होता है, मतलब फिर इन्होंने कुछ ऐसा एग्जांपल दिया कि वो आपको फाइट करनी है एंड ऑल that, ठीक है। तो इसको हम अभी अवॉइड करते थे, बट अभी मेन पॉइंट ये समझिए, forming a broad view of the market, आपको बड़े टाइम फ्रेम पर यहाँ पर अपना व्यू बनाना है पहली बात। तो यहाँ पर कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो आपको अपने आप से पूछने पड़ेंगे दोस्तों अगर आप Option selling करेंगे विद हेज बेनिफिट, ठीक है। What is the rationale behind the trade, दोस्तों आपने ट्रेड लिया तो उसके पीछे क्या लॉजिक है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है, आपको लिखा होना चाहिए। आपका प्रॉफिट टारगेट कितना है, प्रोबेबिलिटी कितनी है उसकी, उस ट्रेड को टारगेट हिट करने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। At what point are you proven wrong and trade has failed, किस पॉइंट पर आप uh, का जो ट्रेड है वो आपको लॉस देना स्टार्ट कर देगा, ये आपको पता होना चाहिए। क्या रिस्क रिवार्ड अच्छा है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितना है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। What is the worst case scenario, worst case scenario आपको ज़रूर पता होना चाहिए। मान लो अगर मार्केट 200 या 300 पॉइंट गैप डाउन ओपन हो जाता तब आपको क्या करोगे, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। How can you handle the worst case scenario, उस वर्स्ट केस सिनेरियो को आप कैसे हैंडल करोगे ये भी आपको पता होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर will you need more money, अब दोस्तों अभी बोले कि क्या आपके पास सरप्लस में आपके पास और मनी है ताकि अपनी पोजीशन को आप हाँ प्रोटेक्ट कर सकें और ज़्यादा हेज कर सकें। इट इज़ पॉसिबल टू, हाँ। फिर दोस्तों इन्होंने बताया कि आपके पास इतना पैसा होना चाहिए कि आप जब बुरे से बुरा टाइम आपका चले और पाँच स्ट्रेट लॉस हो तो भी आपका कैपिटल ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। तो आपके पास इतना कैपिटल होना चाहिए कि पाँच बुरे से बुरे लॉस को भी वो झेल सके, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जब भी आप ट्रेड लेते हैं तो वो तीन चार चार चीज़ों में ख़त्म होता है दोस्तों। बिग विन, बड़ा बड़ा पैसा बनेगा आपका, या छोटा पैसा बनेगा, स्मॉल विन, ब्रेक इवन मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस, और एक होता है हमारा जो लास्ट वाला स्मॉल लॉस बिग लॉस। ये पांच चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको पता होना चाहिए। कौन सी? बिग विन बहुत बड़ा पैसा, स्मॉल विन छोटा पैसा, break even no profit no loss, small loss छोटा लॉस, बिग लॉस, ठीक है। तो अगर पांच चीज़ों में से अगर आपने एक चीज़ को भी अवॉइड कर दिया, कौन सी को, बिग लॉस अगर आपने अवॉइड कर दिया दोस्तों, तो आप समझ लीजिए आपका काम हो गया, आप, आप कंफर्म ऑप्शन सेलर बन चुके हो। अगर आप पांच में से ये वाला जो बिग लॉस वाला है ना, ये कॉलम हटा दिया ना आपने, तो आप हंड्रेड परसेंट मंथली इनकम कमा सकते हो दोस्तों, ठीक है ना। तो ये इन्होंने बताया। What happen is the worst case scenario, वही है कि, कि people panic and all the logical thing goes out of the window. अब दोस्तों ये वर्स्ट केस सिनेरियो क्या कह रहे हैं बोल, ये आप समझिए। बोल रहे जब मार्केट में पैनिक आता है तब क्या होता है कि जो लॉजिक अपना बनाता है आदमी, जो एक्सेल शीट बनाता है या जो ट्रेडिंग जर्नल मेंटेन करता है, वो चला जाता है विंडो के बाहर। सिंपल बात ये बोल रहे हैं, ठीक है। फिर वो फिर क्या होता है कि लोग उसको फाड़ के फेंक देते हैं, जो सर उनका जो पैनिक में जो हाथ पैर फूलते हैं वो उस हिसाब से काम करते हैं। तो आपको हाथ पैर नहीं फुलाने हैं दोस्तों। Let me share trade for the third week of April when Nifty revolve about. ये फिर अपनी एक ट्रेड यहाँ पर शेयर यहाँ पर कर रहे हैं जो कि हम नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का लिए Chapter-1 यहाँ पर हमारा खत्म हो गया है। आज था हमारा फ्राइडे, सैटरडे, संडे और मंडे। अब दबा के हम यहाँ पर वीडियो अपलोड करेंगे और शायद इसको जल्दी जल्दी इस बुक को खत्म करने की कोशिश करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। चलो बाय दोस्तों।